विश्वास कभी भी चमत्कारों की इच्छा नहीं रखता है, किंतु कई बार विश्वास के कारण चमत्कार हो जाता है। नमस्ते दोस्तों, आज की कहानी vishwaskishakti भी एक ऐसे ही चमत्कार की कहानी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। एक आठ साल का बच्चा एक रुपये का सिक्का मुट्ठी में लेकर एक दुकान पर जाकर पूछने लगा, क्या आपकी दुकान में ईश्वर मिलेंगे? दुकानदार ने यह बात सुनकर सिक्का नीचे फेंक दिया और बच्चे को निकाल दिया। बच्चा पास की दुकान में जाकर एक रुपये का सिक्का लेकर चुपचाप खड़ा रहा। ए लड़के, एक रुपये में तुम क्या चाहते हो? मुझे ईश्वर चाहिए, आपकी दुकान में है? दूसरे दुकानदार ने भी भगा दिया, लेकिन उस अबोध बालक ने हार नहीं मानी। एक दुकान से दूसरी दुकान, दूसरी से तीसरी, ऐसा करते करते कुल चालीस दुकानों के चक्कर काटने के बाद एक बूढ़े दुकानदार के पास पहुंचा। उस बूढ़े दुकानदार ने पूछा, तुम ईश्वर को क्यों खरीदना चाहते हो? क्या करोगे ईश्वर लेकर? पहली बार एक दुकानदार के मुंह से यह प्रश्न सुनकर बच्चे के चेहरे पर आशा की किरणें लहराई। लगता है इसी दुकान पर ही ईश्वर मिलेंगे। बच्चे ने उत्तर दिया, इस दुनिया में माँ के अलावा मेरा और कोई नहीं है। मेरी माँ दिन भर काम करके मेरे लिए खाना लाती है। वह अब अस्पताल में है। अगर मेरी माँ मर गई तो मुझे कौन खिलाएगा? डॉक्टर ने कहा है कि अब सिर्फ ईश्वर ही तुम्हारी माँ को बचा सकते हैं। क्या आपकी दुकान में ईश्वर मिलेंगे? हाँ, मिलेंगे। कितने पैसे हैं तुम्हारे पास? सिर्फ एक रुपया। कोई दिक्कत नहीं है, एक रुपये में ही ईश्वर मिल सकते हैं। दुकानदार ने बच्चे के हाथ से एक रुपया लिया और उसने पाया कि एक रुपये में एक गिलास पानी के अलावा बेचने के लिए और कुछ भी नहीं है। इसलिए उस बच्चे को फिल्टर से एक गिलास पानी भरकर दिया और कहा, यह पानी पिलाने से तुम्हारी माँ बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगले दिन कुछ मेडिकल स्पेशलिस्ट उस अस्पताल में गए। बच्चे की माँ का ऑपरेशन हुआ और बहुत जल्दी ही वह बिल्कुल ठीक हो गई। डिस्चार्ज के कागज़ पर अस्पताल का बिल देखकर उस महिला के होश उड़ गए। डॉक्टर ने उन्हें आश्वासन देकर कहा, टेंशन की कोई बात नहीं है। एक वृद्ध सज्जन ने आपके सारे बिल चुका दिए हैं, साथ में एक चिट्ठी भी दी है। महिला चिट्ठी खोलकर पढ़ने लगी। उसमें लिखा था, मुझे धन्यवाद देने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपको तो स्वयं ईश्वर ने ही बचाया है। मैं तो सिर्फ एक ज़रिया हूँ। यदि आप धन्यवाद देना ही चाहती हैं तो अपने अबोध बच्चे को दीजिए, जो सिर्फ एक रुपये लेकर ना समझो की तरह ईश्वर को ढूंढने निकल पड़ा। उसके मन में यह दृढ़ विश्वास था कि एकमात्र ईश्वर ही आपको बचा सकते हैं। विश्वास इसी को ही कहते हैं। ईश्वर को ढूंढने के लिए करोड़ों रुपए का दान करने की ज़रूरत नहीं होती। यदि मन में अटूट विश्वास हो तो वे एक रुपये में भी मिल सकते हैं। दोस्तों, इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि हम जब भी कभी भगवान से प्रार्थना करते हैं तो हमारे मन में अटूट विश्वास होना चाहिए। और ये विश्वास केवल प्रार्थना तक ही नहीं, बल्कि ज़िंदगी के हर काम में आपके साथ होना चाहिए। क्योंकि किसी काम को जब हम पूरे विश्वास से करते हैं तो सफलता ज़रूर मिलती है।